बॉलिवुड ने हमेशा ही हर इंडिस्ट्री के सितारों का स्वागत किया है फिर चाहे वो पाकिस्तानी का लाकार ही क्यों न हो पाकिस्तानी सिंगर हो या एक्टर सभी ने बॉलिवुड में दशकों से अपना योगदान दिया है हलाकि भारत पाकिस्तान विवात की वज़े से इन्हें इंडिस्ट्री से दूर किया गया कई अक्ट्रिसस ऐसी आई जो पहली ही फिल्म से मशूर्त हो गई पिर भी उनका नाम आज की तारिक में कोई नहीं जानगा ऐसी ही कुछ अभी नेत्रियों के बारे में आपको बताते है माहिरा खान पाकिस्तानी अभी नेत्री माहिरा खान ने बॉलिवुड में अपना डेब्यू किंग खान यानि शारो खान के साथ किया था फिल्म रैस ने बॉक्स ओफिस पर भी अपनी चाप छोड़ी थी लेकिन फिर भी माहिरा को बॉलिवुड दर्शक शायद भूल चुके है रैस फिल्म के बाद माहिरा इतनी मशूर हुई थी क्यों ये पाकिस्तान को रीप्रेजन करने के लिए कान्ट फिल्म फेस्टिवल में भी बुलाया गया था मावरा हुकेन बला की खूबसुरत मावरा हुकेन पाकिस्तानी अभिनेत्री है जिनोंने बॉलिवुड में धमाकेदार एंटर की थी फिल्म सनम तेरी कसम में मावरा ने सरस्वती का किरदार निभाया था इस फिल्म में मावरा के सार्थ एक्टर हर्श्वधन राने थे इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया लेकिन फिर भी मावरा को आज भी कोई नहीं जानता सबा कमर सबा कमर ने फिल्म हिंदी मीडियम से बॉलिवुड में डेब्यू किया था सबा के साथ बॉलिवुड डाक्टर इर्फान खान थे इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर बहुत ही सफलता प्राप्त की थी सबा की एक्टिंग को भी काफी सराह गया था लेकिन फिर भी सबा का नाम अब बॉलिवुड में घुमनाम हो गया है हलांकि फिर्म के सीक्वल के लिए भी इस अभिमित्री का संपर किया गया था लेकिन भारतपाकिस्तान मस्ले को देखते हुए उन्हें इस फिर्म से हटा दिया गया वीना मलिक पाकिस्तानी मॉडल और एक्ट्रिस वीना मलिक ने बिग बॉस के जरिये बॉलिवुड में एंट्री की थी इसके बाद उन्होंने कई आइटम सॉंग भी किये उन्होंने फिल्म दाल में कुछ काला है में भी किर्दा निभाया था लेकिन मेना का नाम अब बॉलिवुड में नहीं लिया जाता सारा लॉरिन अभी नेत्री सारा लॉरिन बेहदी बोल्ड और खुबसूरत अक्ट्रिस है उन्होंने फिल्म मुर्डर 3 से बॉलिवुड में इंट्री की थी फिल्म में उनके साथ रंदि फुडा और अधिती राव हैदिरी भी थे फिल्म ने बॉक्स आफिस पर अच्छा कलेक्शन किया लेकिन फिर भी सारा को अब इंडिस्ट्री में कोई भी नहीं जानता